आज हम ह्यूमन बॉडी के दो पोजीशन, पहला women standing and second walking position को क्विक स्केच ड्रॉ करना सीखेंगे बहुत ही आसान तरीके से। इसके लिए सबसे पहले मैं हेड बना रही हूँ। मैंने लास्ट क्लास में भी बताई थी कि पहले हम लोग हेड बना लेते हैं, बाकी बॉडी उसके अकॉर्डिंग हम बनाते हैं। ये हम मॉडल देख के भी बना सकते हैं या कोई पिक्चर देख के भी, जैसे भी आप ड्रॉ कर सकते हैं। अब हेड ये जो है ये बिल्कुल फ्रंट नहीं है, थोड़ा सा हल्का सा साइड पोजीशन हो रहा है। अब ये वाला हेड बनाने के बाद यहाँ से हम लाइन खींच रहे हैं। लाइन खींचने से सॉरी लाइन खींचने के बाद हमने सेकंड लाइन जो हम कर रहे हैं वो हाथ के यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। और नेक नेक आपने देख लिया, स्ट्रेट न जाके थोड़ा सा मैं पहले बोली हूँ हल्का सा साइड हो रहे हैं। ये वाला हम इधर से हम खींच रहे हैं, जी हाँ बिल्कुल। यहाँ पर एल्बो आ जाएंगे, यहाँ मैंने गलती से कर दिया था, हाँ ये देखिए। अब यहाँ से ब्रेस्ट के यहाँ से जाके फिर नीचे कमर के यहाँ पर आ रहे हैं। सो कमर के यहाँ पर आने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा कर्व हम कर देंगे ब्लाउज़ को, और फिर उसके बाद पेट के पोजीशन आ रहे हैं जो कि थर्ड आएंगे। यहाँ से, यहाँ से अपना थर्ड जा रहे हैं। ये ये थर्ड ब्लॉक हो गया। थर्ड ब्लॉक में आपका एल्बो भी आ जाएंगे हाथ के, और इसके बाद हम नीचे में पैर की तरफ हम घुमा रहे हैं। फोर्थ पोजीशन आ जाएंगे आपके wrist, wrist and private part हो जाते हैं फोर्थ पोजीशन। ये गर्ल्स के हो रहे हैं, ये भी ध्यान रखिए। और यहाँ से ये प्राइवेट पोजीशन, प्राइवेट पार्ट्स में यहाँ पर करके, और यहाँ पर देखिए हाथ का भी मैं करूँगी, यहाँ पर एल्बो के पोजीशन कर रही हूँ। यहाँ पर फिंगर्स जो है वो मैं दिखा रही हूँ। और ये क्विक स्केच है। क्विक स्केच में ये होते हैं कि आप रफ में ड्राइंग कर रहे हैं और बहुत फटाफट आपको करना है, कोई डिटेलिंग का काम नहीं होगा, सिर्फ आपको रफ में बनानी है। ये मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ। ये आप कोई भी मार्केट प्लेस हो, आ, कोई रेलवे स्टेशन हो, कहीं पर भी आप देख रहे हैं या घर पे किसी को भी देख रहे हैं, आप जल्दी जल्दी उसका एक रफ स्केच बना लीजिए और फिर बाद में आप उसका डिटेलिंग का काम करेंगे। ये देखिए ये हो रहा है। अब मैं इसको एट बी से थोड़ा सा मैं डार्क कर रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। जब भी आप कोई ड्राइंग करते हैं हमेशा टू एच या फोर एच पेंसिल से आप यूज़ कीजिए, बहुत लाइट होगा। और बाद में जब फाइनल में आपको करना है तो आप डार्क में कर लीजिए, जैसा मैं यहाँ पर एट बी सिक्स बी ऐसा हम लेते हैं। इसमें शेडिंग का भी काम कर सकते हैं, थोड़ा डार्क का भी काम सकते हैं। अब आपको समझ में आ रहे हैं कि मैंने कैसे मैं की थी, यहाँ से ब्लाउज़ का की थी, ये देखिए ब्लाउज़ का की थी।
और फिर यहाँ पर थर्ड थर्ड लाइन चला गया। थर्ड के बाद में अब यहाँ पर हिप्स करके मैं पैर के पोजीशन लेग का, लेग के क्रॉस टाइप के हैं, जैसे मॉडलिंग, मॉडल लोग करते हैं, मॉडलिंग करते समय एक पैर आगे और एक पैर उसके पीछे में। तो देखिए उसको भी कैसे करके पोजीशन हम कर रहे हैं। और ये हाथ भी, दोनों हाथ जो है ऐसे टाइप के हैं। ये एक्चुअली मॉडल का ही फिगर है। अब यहाँ पर जो हो रहे हैं ये फोर्थ एंड फिफ्थ, क्योंकि मैंने पहले ही बताई थी कि ये पूरा नहीं जा रहा, नी के ऊपर तक हो रहे, तो ये पूरी फिगर नहीं है। अब मैं इसमें थोड़ा सा डिटेलिंग का काम कर रही हूँ, हल्का सा, बहुत ज़्यादा नहीं करूँगी ताकि आपको समझ में आ जाए कि कहाँ से कैसे हो रहे हैं। ये देखिए दोनों पैर क्रॉस हो गया, ये देखिए ऐसे करके हमने किए हैं। ये हो गया आपका आज का फर्स्ट। अब मैं सेकंड वाला करूँगी, थोड़े से स्पीड में जा रही हूँ, अगर आपका स्पीड ज़्यादा लगे तो आप उसको स्लो करके भी देख सकते हैं। अब यहाँ पर हम देखा रहे हैं कि वॉकिंग का पोजीशन, तो वॉकिंग का पोजीशन मेल फीमेल कोई भी हो तो वॉकिंग भी स्पीड में हो रहे हैं। तो आप अब मैंने एक वीडियो में आप लोग को बताया थी कि कैसे ऑब्जर्व करना है, ऑब्जर्वेशन। तो ये आप लोग को हमेशा ध्यान रखना पड़ेगा, जब हम वॉक करते हैं तो एक हाथ ऊपर और एक हाथ पीछे की ओर जाते हैं, एक आगे एक पीछे। या तो आपका मुट्ठी हो सकते हैं या तो आप हाथ को खोल के रख सकते हैं। लेग, दोनों लेग कभी भी दोनों एक साथ में, ये देखिए मुट्ठी या तो आप ओपन रखिए तो वो आपका है। और ये रफ स्केच है तो डिटेलिंग में हम लोग नहीं जाएंगे। दोनों पैर एक साथ में नहीं उठते हैं, एक पैर ज़मीन पे जस्ट टच करते हैं तो दूसरा उठते हैं। अब देखिए पहले मैंने हेड किया, उसके बाद जो बॉडी है इसको मैं आम के शेप के कर रही हूँ। आम के शेप के करके एक गोला बनाई हूँ, हल्का सा आम के शेप के। और फिर यहाँ से एक पानी के बूंदे के जैसा मैं शेप कर रही हूँ यहाँ पर, जैसे वाटर का बूंदे होते हैं। यहाँ से मैं लेग कर रही हूँ, एक लेग पीछे की ओर जा रहे हैं, कोई डिटेलिंग का काम नहीं होगा क्योंकि ये रफ स्केच है। ये आपके आगे की ओर जा रहे हैं। एक अब आप अगर आप पूरा लाइन खींचेंगे तो आप देख लेना कि एक पैर दूसरा पैर से थोड़ा छोटा हो रहा है, इसीलिए कि वो ऊपर उठ रहे हैं।
और इस फिगर में मैंने कहीं पर कोई ब्लॉक या लाइन मैं नहीं खींच रही हूँ। एक में मैंने फर्स्ट में मैंने की थी, सेकंड में मैं नहीं कर रही हूँ ताकि आप लोग को समझ में आ जाए, क्योंकि स्पीड से जब आप स्केच कीजिएगा तो आपको लाइन खींचने का भी टाइम नहीं मिलेंगे। ये जितना प्रैक्टिस कीजिएगा उतना जल्दी आपका पिकअप हो जाएंगे। बाद में आपको लाइन खींच के ब्लॉक बनाने के कोई ज़रूरत नहीं है, आप स्पीड से आप खुद कर सकते हैं। तो ये आपको इसीलिए एडवांस में ही आपको मैं दिखा रही हूँ कि बिना लाइन खींचे आप रफ में कैसे कीजिएगा। आपको दिमाग में ये पोजीशन आ जाना चाहिए कि हाँ ऐसे होते हैं वैसे होते हैं, पूरा आप दिमाग से इसे कैलकुलेट कीजिएगा। ये देखिए यहाँ पर मैंने कोई लाइन नहीं खींची थी और ये मेल फीमेल कोई भी हो सकते हैं। ये देखिए ये पैर उठ रहे हैं और दूसरा जो है वो आगे की ओर जा रहे हैं, एक पीछे की ओर जा रहे हैं। हाथ देखिए ऐसे टाइप के। ये देखिए ध्यान से देखिए, और इसको मैंने डार्क में भी कर दिया। दोनों पोजीशन देखिए, आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए। प्लीज़ आप बताइए ताकि मुझे समझ में आ जाए। अगर कोई प्रॉब्लम है तो मुझे ज़रूर बोलिएगा। पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम और दो दिखाऊंगी, दो पोजीशन वॉकिंग का ही, एक मेल एक फीमेल। Thank you.